आईए दोस्तों आज के वीडियो में हम देखने वाले है वोपो A3S के टॉप फीचर्स अगर आप हमारे चनल पर नए है तो सब्सक्राइब करके बनिएगा बहुत सारे यूस्फिल वीडियो बनाया हूं आप मेरे चनल पर प्रॉस करके देख सकते हैं सब्सक्राइब प्रस करने के बाद नोटिफिकेशन बेल पर टैप करें तो जब भी मैं वीडियो अपलोड करता हूं आपको नोटिफाइब भी आएगा कि मैंने वीडियो अपलोड किया है आप देख सकते हैं कौन सा वीडियो आया है और आज के वीडियो में ओपो यह 3S का आप फीचर्स देखेंगे कि यह मॉबाइल कितने सारे फीचर्स देता है वह सारे यहां पर मैं बता दूंगा एक ही वीडियो में आप देख सकते हैं तो सारे फीचर्स कुछ इंट्रेस्टिंग फीचर्स भी दिया है वह पना यूसफुल वाला हेल्फुल वाला फीचर्स तो वह सारे चीज हम देखेंगे तो चलिए स्टार्ट करते हैं वीडियो को अप्वाइए 3S की टॉप फीचर्स सबसे पहले फस्ट फीचर हम देखने वाले है एप लॉक जो की सेक्यूरिटी में है उसके लिए आपको सेटिंग्स पर जाना है या फिर जब आप होम स्क्रीन पर होंगे तो यह वाला सेटिंग है तो यहां से आइकाउन से भी जा सकते है जल्दी आप अगर कुछ सेटिंग्स ढून रहे है इस मोबैल में तो जस्ट ऐसे स्वाइब डाउन करके यहां पर आपको सर्च बार मिलेगा तो कुछ भी आप को ल Aujourd' cm के लिए तो महा पर आपको पासवर्ड कोच आप चयंज कर सकते हैं अगर आप नंबर से अपको लॉक नहीं करना चाहते हैं आईसा तो आप किया कर सकते हैं यह lettuce क्रिप्शन तो यहां से आप पैटर्न क्ट भी दे सकते हैं तो एक नया पैटर्ण बनाना है आपको दो बार बना के confirm करना है और उसके बाद यहाँ पर पहले वो set security question एक बार change करना है क्योंकि अगर वो pattern से unlock नहीं होता है तो आप यहाँ से security question को answer कर सकते हैं तो यहाँ से डेर सरे ऐसे questions मिलेंगे आप भी a question create कर सकते हैं easily याद रखने के लिए मान लिजिए what is the name of your high school तो यहाँ पर हम अभी type करेंगे यह bct just example के लिए उसके बाद just done पर tap कर दीजिए तो यह रहा applications जो भी आप application इंस्टाल किये हो जो उस पर एक बार जो भी आप lock करना चाहते हैं तो tap करके just उसके बाद आप enable encryption 4 तो उसके बाद यह रहा encrypted तो encrypted 4 applications अभी encrypt हुआ है अभी मैं जाकर यहाँ से facebook को open करता हूँ देखते हैं कि pattern lock पूछता है नहीं देखिए यहाँ पर facebook is encrypted and pattern unlock होने के बाद ही वो application open होगा तो next setting हम देखेंगे private safe उसे आपको security पर जाना है तो security पर जाते ही यहाँ पर है private safe तो private safe क्या है एक private folder है आपके लिए तो यह बार अगर आपने app lock के लिए passcode and pattern या कुछ भी आपने set किया तो वहीं आप इसको भी use कर सकते हैं बहुत ही convenient है दो दो तिन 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 आपको passcode याद रखने की ज़रूरत नहीं तो जैसे हमने home screen shortcut भी रखेंगे हम तो जल्दी से private safe आप add कर सकते open कर सकते pattern देखे तो बार-बार settings पर आना नहीं पड़ता है तो ऐसे होने के बाद यहाँ पर क्या करना है done पर tap करना है तो यहाँ पर देखे वो बोलेगा photos, audio, document other आप यहाँ से जाके अगर कुछ आपके photos है तो for example यहाँ पर कुछ photos मैंने लिया है तो यहाँ से आप import photos करके tap करें तो यह वाला जो भी photos आप private safe में lock करना चाहते है यानि कि hide करना चाहते है तो यहाँ से tick करके done पर tap करना है आपको तो उसके बाद ok and यह रहा private तो अभी यह वाला photo देखने के लिए क्या करना है आपको जब आप gallery पर जाएंगे तो वह वाला photo वहाँ पर photos पर जाएंगे तो यहाँ पर नहीं रहेगा वो तो वो यहां से गायब हुआ है अभी private safe में गाया है तो क्यूंकि हमने home screen पर डाला था कोई भी documents and photos वगएरा वगएरा तो यह था private safe इसके बाद next हम देखेंगे kids space तो उसके लिए फिर से हम settings पर जाएंगे and settings पर जाते ही यहां पर security security में है kids space देखें बहुत ही useful feature है kids space अगर आप अपने बचों के लिए mobile देते है खिलने के लिए तो आप सारे other चीज जो भी है वो prohibit करके आप सिर्फ apps allowed to be access पर जाके कुछ apps ही allow कर सकते है kids के लिए तो वो बाकि सारे apps अगर चाहते हो भी तो वो बिल्कुल open नहीं होंगे तो for example अगर मैंने music को enable किया है तो सिर्फ वो open करेंगे music and कोई भी other application यूज़ करते है तो open नहीं होगा यहाँ पर duration भी upset करके दे सकते है 30 minutes के बाद unlock होगा 30 minutes तक बिल्कुल ऐसा ही रहेगा kids space में यहाँ पर enter kids space है तो एक बार tap करेंगे तो देखें सिर्फ music उनके लिए enabled है बाकि कुछ भी नहीं कर सकते है आप बिल्कुल home screen नहीं कुछ भी नहीं यहाँ पर तो सिर्फ kids के लिए कुछ games आप application इंस्टाल करके kids space में एंटर करके आप दे दीजिए सिर्फ games केलेंगे बाकि कुछ नहीं करेंगे तो यह बहुत ही बड़िया feature useful feature है अगर आप अपने बच्चों के लिए mobile देते है तो आपको पता है pattern code क्या है सारा तो यहाँ से आप quit kids space करके tap कीजिए तो यहाँ से फिर से pattern हम देंगे तो बिल्कुल unlock होके आपका space मिल जाएगा तो ऐसे आप set कर सकते हैं बहुत useful feature है kids space fourth one अभी हम देखेंगे smart and convenient में तो इसमें बहुत सारे features दिया है settings पर जाएंगे तो smart and convenient तो smart and convenient में देखे navigation keys जो हम यहाँ पर navigation keys यूज करते है back recent home के लिए तो यहाँ से आप बिल्कुल change कर सकते हैं क्योंकि इतना बड़ा display है 6.2 inch का तो आप यहाँ से virtual navigation की enable कर सकते है swipe up gesture navigation है यानि कि देखे अभी वो navigation remove हो गया full screen realistic मिल रहा है आपको यहाँ से आप gesture यूज करके वो एक tutorial भी दिया है कौन सा gesture कैसे use होता है करके वो आप एक बार देख लिजिए आपको कौन सा convenient होता है आप वो रख सकते हैं तो आपके लिए choices भी है यहाँ पर ना कि सिर्फ एक ही एक दिया है उससे ही आपको adjust करना पड़ता है ऐसा कुछ नहीं बहुत सारे choices दिया है अगर आप left-handed है right-handed है तो भी आप use कर सकते इन gestures को तो आप एक बार खुद पढ़ लिजिए देख लिजिए कौन सा आपको अच् नेक्स्ट यहाँ पर हाइड जेस्टर गाइड बार तो एक गाइड वाला भी हाइड कर सकते हैं मिस्टच प्रिवेंशन है यहाँ पर तो वह वाला रख सकते हैं तो ऐसे आप navigation को हैड कर सकते हैं otherwise अगर लाना चाहते तो वर्चुल की navigation फिर से आ गया तो अभी इसको हम करेंगे जब चाहिए वह आप यहाँ पर जस्ट करेंगे तो वह फिर से आपको आएगा navigation जेस्टर अधर्वाइस आप हाइड करके भी रख सकते हैं अगर वह रखना चाहते हैं तो इसको डिसेबल करना है अधर्वाइस एनेबल करके आप आप भी कर सकते हैं तो यह वाला कई नीच्टर वह स्मार्ट ड्राइविंग चाहिए तो नेच्ट फीचर है इस अगर ड्राइविंग कर रहे हैं तो यह जो भी चाहिए सब करेंगे तो विल्कुल activate होगा तो वैसे आप अगर driving कर रहे है और instantly कुछ call आता है तो automatically disconnect होके उनको message जाएगा तो कैसे message जाएगा क्या करना है यहां से आप change कर सकते हैं do not disturb driving से देखें देर सरे options है voice readout incoming call किसका call आ रहा है read करने के लिए यहां से आप enable कर सकते है ring for repeated calls अगर emergency के लिए दो तीन बार वो ring कर रहे है आप respond नहीं कर रहे तो आप फिर से ring कर सकते है automatically तो ऐसे आप धेर सारे options है यहां से आप एक बार देखके जरूर चेंज कीजिएगा तो बहुत useful feature turn on smart driving तो नया feature है open introduce किया है budget phone में Bluetooth car kit या अगर आप Bluetooth से connect करते हैं तो automatically connect हो जाएगा वह तो नेक्स्ट है gesture and motion जो जस्ट राइन motion में देखिए smart call है screen of gestures है यानि जब आप screen lock करेंगे तो instantly यहां से आप कर आप enable करेंगे तो double tap to turn on turn screen on यानि कि इसको अगर मैं enable करता हूँ तो mobile को हम lock करेंगे देखिए अभी double tap करता हूँ तो instantly unlock हो जाएगा तो ऐसे screen on होगा तो ऐसे आप shortcuts को बना सकते है ड्राइवी टू टर्न आप flashlight तो भी आप करेंगे तो flashlight on होगा music control के लिए है forward and backward लेने के लिए tracks को play करने के लिए तो ऐसे यहां से कर सकते है अड़ screen of gesture है तो और भी आप अगर screen of gesture चाहते है तो screen of करते ही slide up अगर slide up करेंगे तो क्या चाहिए क्या on होना है यहां से आप बिल्कुल setup कर सकते है start and app तो instantly आप अगर lock screen पर है तो कोई भी आप पर जाना चाहते है तो यहां से आप बिल्कुल दे सकते हैं तो यह वाला आप जैसे आपने को चाहिए वैसे आप customize कर सकते है बहुत ही बढ़िया फीचर है screen of gesture तो three fingers screenshot यहां से enable करना है swipe down with three fingers to quickly take a screenshot तो ऐसे आप screenshot ले सकते है तो next feature है देखते है assistive ball तो जैसे कि यहां पर assistive ball है quickly अगर screenshot लेना जाते है quickly कुछ task करना चाहते है mobile का तो आप assistive ball से कर सकते है जस्ट एक बार enable करना है यहां पर दो option है tap menu and gesture operation तो कुछ भी आप आपके convenient के हिसाब से आप कर सकते है तो यह वालत चोटा सा ball आया है देखिए इसको जहां चाहिए वहाँ आप move कर सकते है ऐसा screen edges पर and यहां पर tap करने से क्या action होता है वो आप बिल्कुल customize करके रख सकते है जैसे कि अभी notification center तो जस्ट आप एक बार tap करेंगे तो notification center आना है तो जस्ट वो select किजिए या फिर screenshot one-handed mode देखिए अभी जस्ट मैं tap करता हूं तो screenshot ले लेगा वो बिल्कुल ऐसे बहुत useful feature है assistive ball तो यहां से double tap करने से क्या आना है वो भी customize कर सकते है touch and hold अगर tap करके hold करेंगे तो क्या आना है देखिए अभी क्योंकि home screen है तो बिल्कुल home screen आ गया और यहां पर transparent सी वो assistive ball का वो भी आप बदल सकते है कितना dark और कितना transparent मर्ज होना है background से तो वो अवाला select कर सकते है hide ball automatically in full screen वो भी कर सकते है अगर आप movie देख रहे है तो यह ब पर यह बहुत ही helpful feature है आट इसके बाद देखते है full screen multitasking full screen multitasking जैसा की नाम है अगर आप full screen पर कुछ काम कर रहे है या फिर गैम खेल रहे है तो instantly अगर मेसेज भी भेजना चाहते हैं तो full screen multitasking को on कीजिए यहां पर quick apps पर select करना है आपको consequence है आप चाहिए तो फिलाल अभी messages है up to three apps तो यहाँ पर एक चोटा सा icon आपको उपर मिलेगा जब आप ऐसे landscape mode पर रहेंगे तो यहाँ पर जैसे display कर रहा है ना तो instantly एक बार tap करेंगे तो आपको एक चोटा सा ऐसे बार मिलेगा वहाँ से आप बिल्कुल message type करके भेज़ सकते हैं यहाँ पर cross mark पर tap करेंगे तो वह close हो जाएगा तो ऐसे आप functions हो या फिर apps हो वह select करके रख सकते हैं मान लीजिए अगर आप गेम खेल रहे हैं सक्रीन रेकॉर्ड करना चाहते हैं तो बिल्कुल आप यहां से फिक फंक्शन में अभी रेकॉर्डस प्रिंट है ही तो जब आप लेंश्केप मोड पर गेम एल रहे हैं तो यहां पर आइकन आएगा स्क्रीन रिकॉर्डिंग कर यस्ट टैप कर दिजिए तो इंस्टेंटल बिल्कुल लॉंचर को चेंज कर सकते हैं डिफॉल्ट एप मेनेजमेंट है तो वहाँ पर जाएंगे होम स्क्रीन हो या फिर कोई भी आपस का हो आप बिल्कुल डिफॉल्ट आप जेंज करके अपने पसंद की तरह रख सकते हैं वैसे ही यहां पर लॉंचर है तो अगर आप से इंस्टॉल करेंगे तो यहां पर दिखाए देगा जस्टाप करके आप उस लांचर को डिफॉल्ट बनाएगे का बहुत ही इजी बनाया है ओपो ने अभी लॉंचर चेंज करने के लिए तो यहां से आप मैनेजमेंट से वह चेंज कर सकते हैं नेक्स्ट फीचर एक गेम स्पेस तो सफरेट गेम स्पेस दिया है ओपो में तो जब आप गेम्स खेल रहे हैं तो दूनाट इस्टर फीचर यहां से पैनल नोटिफिकेशन्स लॉग होगा तो कोई नोटिफिकेशन्स नहीं आएगा सिर्फ कॉल्स आएंगे अगर वह भी ब् स्पेस एक्टिवेट हो जाएगा ग्राफिक से एक्जिलरेशन मिलेगा तो ज्याता से ज्याता जो भी बैक्रण में अप्स रन होते होंगे तो वह बिल्कुल स्टॉप कर देगा और आपको थोड़ा बुस्ट मिलेगा ग्राफिक्स परफॉर्मेंस में तो जो भी आप गेम बहुत यूसफुल फीचर से ओपो यह 3S में लास्ट बट नॉट लिस्ट टूल्स में अगर यहां पर जाएंगे तो पताई होगा कि कैल्फुलेटर कैसे यूस करते है आप इसमें खासियत क्या है कि जस्ट त्री स्ट्राइप्स है यहां पर अगर दिखाए दे रहा है आप जो कोई भी कनवर्शन चाहते हैं लेंट कनवर्शन एरिया कनवर्शन वो बिल्कुल कर सकते है इस वीचर से तो यहां पर उन्होंने दिया है ज़स्ट अ टापके करके तो आप बिलकुल कणवर्ट कर सकते हैं र.? इन इंस्टनली वो रिजल्ट देगा वहता हैं बतान वीडियो में तब तक के लिए टेक कर अपना वाई-बाई तो दोस्तों इतने सारे फीचर से अगर आपको 400 लगा तो जरूर लाइक कीज़े सबस्क्राइब करके बने रहें हमारे चैनल पर अगले वीडियो में प्ल के लिएटेक कर अपना बाई-बाई